कि दोस्तों आज हम बनाएंगे बेसन की बर्फि जहां दोस्तों कि बर्फि वैसे तो कही तरकी से बनती है पर आज जो हम बना इंगे बहुत ही आवश्यक्ता भी नहीं है, सिर्फ तीन चीजों से ही ये बन जाती है, ये देखिए मूँ में गुल जाए ऐसी बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बरफी हमारी बनी है, तो चलिए दोस्तों रेसी बनाना स्टार्ट करते हैं, बरफी बनाने के लिए आपको सिर्फ इतनी प्रफ इतनी बनानी है, ठीक है, साथ ही मिलेंगे हम इलाइची पावडर स्वाद के लिए अगर आपको इलाइची पावडर का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, पर ज्यादत पर मिठाईयों में हम इलाइची पावडर एड़ करते हैं, अलो फ्रें इसमें लेंगे हम घी, और घी थोड़ा सा हलका सा गर्म हो जाए, तभी एड़ करेंगे हम बेसन, यहाँ पे आपको गेस की फ्लेम को मिडियम टू लो के बीच में ही सेट कर देना है, फास्ट फ्लेम पर इसे हमें रोस्ट नहीं करना है, तो थोड़ा थोड़ा सा बेसन बिल्कुली कम नहीं है, आप इसे 5 मिट तक अच्छे से रोस्ट करेंगे ना, तो यह बहार रिलीज होना स्टार्ट हो जाएगा, तो यह लीजिए, हमने इसे 5 मिट अच्छे से भून लिया है, और आप देख सकते हैं, इसका टेक्स्चर हमारा जो बेसन है, बिल्कुली रो इसे हमें जलाना नहीं है, थोड़ा सा स्लाइटली कलर चेंज हो, थोड़ा सा ब्राउन कलर हो, तब तक ही इसे रोस्ट करना है, तो यह लीजिए, हमारा बेसन अच्छे से रोस्ट हो गया है, और आप देख सकते हैं, इसका टेक्स्चर बेसन बिल्कुली फलफी सा हो गया ह तो अब इसे हम गेस को ओफ कर देंगे, और इसे हमें साइड में रख देना है, तो चलिए दोस्तों, तब तक बना लेते हैं हमारी चासनी, तो कड़ाई में लेंगे हम चीनी और चीनी में एड करेंगे एक कपर के पानी, पानी आप यहाँ पर ज्यादा एड ना करें, बिल तो यह लीजिए हमारी चासनी तयार है यह चेक कर लेते हैं तो थोड़ी से चमच में चासनी को इस तरीके से हम लेंगे आप देख सकते हैं कि इस तरीके से यह चिपकनी चाहिए दोनों उल्लियों के बीच में एक तार बनना चाहिए यह देखे तो यह बिल्कुली चासनी तयार है एड कर देंगे इसमें इलाइची पाउडर इसे चमच से अच्छे से मिक्स कर देंगे और यह लीजिए हमारी चासनी तयार है पर इस गर्म गर्म चासनी को अभी हम एड नहीं करेंगे इसे एक मिनिट के लिए हमें साइड में रख देना है जब तक हमारी च तो दोस्तो अब बेशन में एड करेंगे चासनी तो चासनी हमें यहाँ पर एक साथ पूरी एड नहीं करनी है आधी चासनी एड करें और इसे मिक्स कते चाहें दोस्तो में यहाँ पर कहीं पर भी वीडियो को कट नहीं किया है इसलिए कि आप देख सकें कि चासनी एड करते व आप इसे चलाते जाओगे यह बिल्कुली गाढ़ा होता जाएगा जिसा कि आप देख सकते हो तो बस अभी हमने इसे दो तीन बार चला लिया है फिर बची हुई हम चासनी थोड़ी से फिर एड़ करेंगे और इसे हमें फिर से फटा-फट से अच्छे से मिक्स करना है तो यह देखिए मिक्सर थोड़ा-थोड़ा सा गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा तो दो-तीन बार फिर से मिक्स कर लेना है और बाकी बची हुई चासनी हम फिर से एड़ कर देंगे तो बिल्कुली से मेथर से भी आपको इस रेसिपी को बनाना है तो बिल्कुली ऐसी लाजवा बर्फी आपकी भी बनकर तयार हो जाएगी तो यह देखिए सारी चासनी एड़ कर देनी है और इसे हमें फिर से अच्छे से फटा-फट से मिक्स करना है यहाँ पर आपको हाथों को फटा-फट से चलाना होगा जिससे चासनी अच्छे से बेसन के साथ मिक्स हो जाए तो यह लीजिए हमारा बर्फी का मिक्सचर बिल्कुली तयार है तो इसे हमें ग्रीज की हुई प्लेट पर एड़ कर देना है आप देख सकते हैं मिक्सचर बह होथ ही सौफ्ट और मुमें घुल जाए ऐसी बनने वाली है तो इसे अच्छे से फेला दे इस स्वादिष्ट बर्फी को और भी खुबसुरत बनाने के लिए इसके उपर आप मन चाहे वो ड्राइफ रूट छिड़क सकते हैं जिससे की बर्फी का लुक अच्छा है मैंने यहाँ पे कुछ बादाम बारिक कटे हुए छिड़के हैं तो इसे हमें पूरी तरीके से से होने के लिए रहने देना है जब तक यह अच्छे से ठंडी ना हो जाए तो एक दो घंटे बाद हमारी बर्फी अच्छे से से हो गई है तो इसके हम कट्स लगा लेंगे तो देखा ना दोस्तू सिर्फ तीन चीजों से ही चटपट से हमारी यह हलवाई से भी बहतरीन तो आप इसे दिवाली के त्योहार पर या फिर किसी भी त्योहार पर भी बना सकते हो रूस के अलावा आम दिनों में आपको कुछ मन करें मिठा खाने का तो आप इसे बना सकते हो तो यह लिए जीए इसका टेक्श्चर आप देखिए बहुत ही स्मूध कट्स आए है इसके बिल्कुल ही हलवाई के वहाँ पर होती है ना वैसी ही बरफी हमारी बनी है तो सारी बरफी के पिसिस को हम निकाल लेंगे और आप देख सकते हो बहुत ही आसानी से सारे पिसिस निकल कर भी आ रहे है तो दोस्तो इस रेसिपी को ज़रू से ट्राइ करें आप इस बरफी को बाहर स्टोर करके रख सकते हो 15 दिनों तक ये खराब नहीं होती है आपको कौनसी रेसिपी चाहिए वो मुझे कोमेंट करके जरू से बताए मैं उस रेसिपी का वीडियो आपसे जरू से शेयर करोंगे तो आसा करते हो दोस्तो मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर से कर दे और ऐसी ही और बहतरे रेसिपी आप तक पहुंच सके इसके लिए नहीं किया है तो मेरी चनल को सब्सक्राइब कर दे थैंक्स फर वाचिंग दोस्तो मिलते हैं एक नही रेसिपी के साथ कर दोस्तो है जिए झाले रेसिपी को सब्सक्राइब का दोस्तोर चाहिं किया है वीडियों एक लगा होगाया है जडियों किया जिए प्या प्याँ तोस्तों है रेसिए का लो मुझियों किया है।